हलो दोस्तों अब फिट से आप सभी का स्वागत है टेक्निकल टॉक से एक नवी वीडियो में दोस्तों अगर शाओमी के आपके मोबाइल में रिमेनिंग डेटा शो हो रहा है और आप चाहते हैं दिस मन्त डेटा शो करना तो देखें वीडियो और लाइक को शेय करना ना है तो दोस्तों आपको रिमेनिंग डेटा किजिए कर दिस मन्त डेटा करना है शाओमी का कोई भी मोबाइल है तो किस तरह से करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों सेटिंग्स आपके मोबाइल में इस पर जाना है यहां पर सेर्च में यहां पर सेर्च करना है में जैंब open कर लेंगे यहां पर एपने के बाद में देखिए यहां पर अपनी एप्रिकेशन सारी यहां पर शो हो जाएगी तो यह इन एप्रिकेशन में से दोस्तों हमको क्या करना है security जो है वो open करना है तो हम यहां पर search कर सकते हैं उपर फिर one thirty seven तो यहां पर हम सर्च करेंगे सिक्यूर्टी करेंगे तो देखिए यह ओपन हो गया तो यहां से हमको क्या करना है दोस्तों यह देखिए नीचे clear data का option इसमें दे रखा है security में सबसे नीचे तो clear data वाला जो option है उस पर हमको यहां पर करना है तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखे clear पहले हम कैशे कर देंगे और फिर all data कर देंगे तो जैसे delete all data तो आपको confirmation मांगेगा तो आपको क्या करना है okay कर देना है okay करते ही देखे दोस्तों वापस हम देखते हैं तो देखे remaining है अब देखेंगे दुबाय refresh करने के बाद में तो इस मन्त आ गया है तो इस तरह से आप कर सकते हैं अब दोस्तों जो security बेज़े नोटिफिकेशन यह किस तरह से आता है वो किस तरह से आप सर्च करेंगे यहां पर security यहां पर आप जैसे सर्च करेंगे security पर देखिए अब यहां पर सर्च करने के बाद में इसको ओपन कर लेना है फश्ट को और यहां देखे शो मेन्यू नोटिफिकेशन शेयर इसको आफ कर देते हैं आफ करते ही अभी चला जाएगा क्योंकि मैंने पहले इनेबल कर रखा था यह देखिए और अब वापस में इसको अभी डिसेबल कर दिया आप मैं वापस इनेबल करत impacto ISO702 है अब देखिया है अब हम यहां से ओन कर देते हैं ओन के बाद में देखियो सीधा अगया है अब तो दोस्तो इस तर्थ सी आप आपशोछ अप्सों कर जा गिए है यह है exercise हम करें तो दोस्तो इस तरसा आपके आपनेशहूं से कर सकतें उम्मीत कता हूं वीडियो आपको पसंद्र आप вас ना भूंगा अगर वीडियो दोस्तो पसंद्र आतो प्लीज इसे लाइक और शेयर करन तेंक यू